19 तारिक की शाम को तै हो जाएगा कि राज़ी सभा चुनाव के लिए किसकी रणनीती काम्याब हुई है दोनों ही दल इस वक्त रणनीती बनाने में जुटे हुए है बीजेपी की बात करें और जो सियासी समीकरण है उसके बाद दो सीटें बीजेपी जीते की अपका नजर आ रहा है कॉंग्रेस को एक सीट से संतुष होना पड़ेगा बीजेपी के डिनर में शामिल होका नो दो निर्दलिये साथी साथ दो बीजेपी एक सपा विधाय को ने अपना इरादा जाहिर कर दिया है कि वो किसके साथ है देख हम ना तो पत्ते खेलते हैं और न पत्ते देखते हैं न पत्ते फैटते हैं हम लोग तो भारती जितना पार्टी अपना काम धंग से करती है सहज रूप से आज भोजन पे सब लोग इकटे हुए जिसमें हमारे मित्र साथी जिनों ने हमारा विश्वास मत का भी समर्थन किया था वो सारे साथी भी आए, उनका स्वागत है, हम सब साथ है और देखे, इसके अलावा कॉंग्रेस ने पनी रणनीती बदल दी है कॉंग्रेस ने क्रॉस वोटिंग की आईशंका को देखते हुए, दगवजस सिंग के लिए 54 विधायकों को नामांकित किया है जबकि एक सीट के लिए सिर्फ 52 वोटों की जरुवत है राजे सभा चुनाप पुलिकर दोनों दलों की तयारियां क्या है और क्या रणनीती है इस पर एक नज़र डालते है अगर बीजूपी की रणनीती की बात करें तो विधायकों के लिए डिनर का इंतिजाम किया गया विधायकों के पहुँचने का सिलसला यहां पर जारी रहा बीजूपी के 106 विधायक पहुँचे यशोधुरा राजे सिंधिया बोपाल पहुँची मगर डिनर में शामिल नहीं हुई दो निर्दलिये, दो बीएसपी, सपा के एक विधायक भी पहुँचे सिंधिया 19 जून को नहीं आएंगे, राजवर्धन, दत्ती गाउं, प्रतिनिधी होंगे वोटिंग के निगरानी उमाशंकर गुपता और बंसीलाल गुर्जर को सौपी गई है वहीं मतगर्णा स्थल्पर, यश्पाल सिंग ससोधिया, गिरीश गौतम, एजिंट के तौर पर अर्विन धदोरिया और अजय विष्णोई रहने वाले हैं तो वहीं कॉंग्रिस ने अपनी एक अलग रणनीती तयार की है कॉंग्रिस विधायक दल की बैठक आज दूसरी बार फिरिसे बुलाई गई है क्योंकि कल हुई बैठक में बहुत सारे विधायक नहीं पहुँच पाए थे कल जो विधायक पहुँचे थे उनकी संख्या 87 है आज बचे होए विधायक पहुंचेंगे जो बैठक में शामिल नहीं हो पाए थे आपको बता दे कि पहले प्रेफरेंस के उमीदवार दिगविजस सिंग है तो वहीं दूसरे प्रेफरेंस के उमीदवार फोल सिंग बरा गया है वोटिंग के दौरान कमाम एतियात बढ़ता जाएगा वोटिंग के दिन कमलनाथ के घर से एक साथ ये सभी विधायक पहुंचेंगे आपको बता दें कि 54 विधायकों को निर्देशित किया गया है कि वो दिगविजस सिंग को ही वोट दे पीसे से चीफ कमलनाथ का वोट भी दिगविजस सिंग को ही मिलेगा फोल सिंग बराया को कॉंग्रिस के 38 विधायक वोट देंगे तो इस वक्त जो मौझूदा संख्या बल है उसके हिसाब से क्या गणत फिट बैट ता ये ज़रा देख लीजे राजिस सभा का समी करण ये है कि बीजेपी दो सीटे जीतने जा रही है और कॉंग्रिस को एक सीट मिलेगे बीजेपी के पास दरसल 107 विधायक है जिसमें दो निर्दलियों दो बीएसपी एक सपा का भी समर्थन उसको मिल गया है जिसके बाद ये संख्या बल 114 हो गया है बीजेपी की दो सीटे पक्की मानी जा रही है कॉंग्रिस के पास अभी 92 विधायक है और दो निर्दलियों का समर्थन है तो इस तरीके से ये गनित बताता है कि इस वक्त बीजेपी के खेमे में दो और साथ ही कॉंग्रिस को एक सीटे ले जा रहे है